पहले हम जाते थे तो लोग कहते थे हम लोगों को कि तुम क्या गरपाऊगे सरकारी टीचर ही कुछ नहीं कर पाते हैं तो मैंने का ऐसा है वो अपने कर्टब से थोड़ा सा हटे हुए हैं हम पैसे के लिए काम नहीं करते हैं हम लोग समाज की सेवा के लिए काम करते हैं बारे में अपने विचार रखेंगे सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत आपके लिए थोड़ा सा अपना पर्चे देदी जी मैं दिनेश गुर्जर गोश्कन तराई से सरदार गुर्जर विद्यामंदर उसका प्रबंदक हूं और लगवक 2007 से मै अपने बच्चों से कहते थी कि पढ़के आप क्या करोगे अगर आप पढ़ने जाओगे तो हमारे घर का काम खराब होगा और पढ़ने के बाद काम याब भी नहीं हो सकते हो हलके हलके हम लोगों ने आकिम जी भाई साब हैं और भी लोग हैं एक गोश्टी की और हम लोगों ने बिचार किया कि हम लोग सिक्षा में अभी जो उन्नत तेरियां हैं जो अच्छे छेत्र हैं उनसे बहुत पीछे हैं तो भाई साब ने सबसे पहले हमें और दो-चाल लोगों को खटा किया और कहा कि अपने लोग सिक्षा के महाउल में थोड़ा आगे बढ़िये और समाज के लिए आगे बढ़ाने के काम करेंगे तो भाई साब की प्रिणा से और हम लोगों के बीच में संपरक किया और बताया कि अगर हम अपने बच्चों को सिक्षित नहीं करेंगे तो हमारे बच्चे वैविश्य में कुछ नहीं कर पाएंगे और यहां तक ही सिमित रह जाएंगे तो हम लोगों ने हलके हलके लोगों को जागरू किया संपरक किया, संपरक करने के रद सिक्षा का SCHOT Sergey का महत बताया, कि सिक्षा के माद्यम से इव्यक्ती अपने छेटर में अपने जीवन में, हर एक मुचाहि तक पहुंच सकता है。 चाहेँ सर्विस हो, चाहे अच्छा ब्यापार हो, चाहेँ अच्छी जारें और कई एक वच्चे आज फाजी भी बन चुके हैं और तैयारी भी कर ने अच्छी तरीका से तो लोग इसका फाइदा ले रहे हैं और पहले यह चीज हमारे जागरुक करने की प्रडाली किस तरह से रहती थी? जागरुक करने के लिए कोई न कोई कामियावी मिलेगी तो इस तरह से लोगों की बीच में एक विश्वास बड़ा और लोग हमसे जुड़े और जुड़ने के बाद लोग आज बहुत आगे पहुंच रहे हैं और लोग हमारे विद्यालों की सराना भी कर रहे हैं जो अभी जो नौजबान बच्चे हैं वो कंपडिशन की तियारी करते हैं तो उनके लिए कैसंदेश देना चाहेंगे कि किस तरह से कंपडिशन की तियारी करें जिससे की कम से कम समय में सिलेक्शन पासके जी बहुत अच्छा है आपका प्रसंद चुकि आज का योवा तैयारी करता है लेकिन वो करी पहुंचता तब करता है और हमारा मानना है अगर सुरू से ही जब वो विद्याले में प्रवेश लेता है उसी समय से अगर अपने लक्ष को एक निर्धारित कर ले कि मुझे इस चेत्र में जाना है और उसका साथ उसके माबाप भी दें जब तक बच्चे के माबाप उसकी आवसक्ताओं की पूरती नहीं करते हैं केवल जनम देने से माबाप की केवल करतबे जो होता फूरा नहीं होता है कौन सी कक्छा से उसका लक्ष निर्धारित रहना चाहिए बच्चे का लक्ष तो मैं तो ही कहूँगा कक्छा आट पास करे जब वो नौ में जाए नौ में चुकी वो अपना एक साइ लेनी है या साइंस लेनी है अगर उसके लिए एक इंजिनियर वनना है तो अपना उसी तरही का से साइड का चेहन करता है तो वो लक्ष अपना कक्छा आट पास करने के बाद सही से निर्धारत करें और उसी तरीका से महनत करें उसके माबाप भी उसके लिए मोटिवेट कर बहुत बड़ी है प्रसंग है आपका। डंक इसी होती है। जिससे उसके माबाप उसे पैसा नहीं दे पाते हैं, तो मेरा बच्चों से जो बच्चे कंप्टीशन या अच्छे उच्छे लेविल की पढ़ाई करना चाहते हैं, तो मेरा कहना है कि आप खुद मेहनत करिए, और मेहनत करने के बाद आप अपना छोटा मोटा कोई रोजगा आते रहें, तो मेरा मानना है कि आप इससे पैसे से भी परिसान नहीं होगे, और आप जो करना चाहते हैं, वविश्मों से पूरा कर सकते हैं. आज के दिन क्या संदेश देना चाहेंगे देश बासियों को? आज के दिन मैं चेतर बासियों को संदेश देना चाहता हूँ, कि आज जो खिच्डी स्रेवोज कारिक्रम है, जैसे खिच्डी में कई चीज़ें मिलाकर कि हम खिच्डी का एक पूझ तयार करते हैं, तो इसी तरीका से मैं लोगों को संदेश देना चाहता हूँ, कि हमारे या हमारे देश में जो लोगों के बीच में आपसी कलय होती है उसे इसी तरीका से दूर कर दें और एक खिचड़ी की तरह आपस में प्रेम भाव पूर्वक सवहार्थ पूर्वक रहें और इस खिचड़ी सहीवोज के माद्यम से हम सीख वीलें कि हम सब जाती बात को छोड़ दें उच नीच को छोड़ दें और हम सब एक खेटर हैं अपने लोग तंत्र को मजूद करें इस तरीका से हमारा देश और महान बनेगा बहुत-बहुत धन्यवाद आपका जैसा कि गुरू जी ने बताया कि आप से कलय को दूर करें और एक साथ मिलने का प्रियास करें जैस करें?